नमस्कार मोहिनी की किचन में आपका स्वागत है तो यह 200 ग्राम बेशन है इसमें हम एक चुटकी हिंग डालेंगे और रादी चमच नमक डालेंगे और इसको हम घोल बना लेंगे बहुत ही टेश्टी सबजी बनेगी तो देखें मैंने इस घोल को बना लिया है बस इतना पतल इस कढ़ाई को हम गेस पर रखेंगे और इसमें हम डालेंगे तेल तो हम तेल थोड़ा ही डालेंगे और इसमें हम डाल देंगे घोल को अब इसको हम धीरे-धीरे चलाते रहेंगे आज को हम धीमा ही रखेंगे आज को बिल्कुल तेज नहीं करेंगे इस तरह हम लगातार चलाते रहेंगे जब ये थोड़ा सा गाड़ा हो जाए तो और चलाते रहेंगे थोड़ा सा गाड़ा नहीं एकदम सा गाड़ा हो जाए जितना आप कर सकें उतना गाड़ा इसको बना लें तो इस तरह से चलाते हुए गढ़ा बन जाएगा अभी शुरुआत है इसलिए ऐसा लग रहा है इसके बाद इस तरह से गढ़ा हो जाएगा देखे इतना गढ़ा हो गया है अब इतना गढ़ा हो गया है लगतार चलाने के बाद अब इससे ज़्यादा गाड़ा नहीं होगा तो अब हम इससे ज़्यादा गाड़ा नहीं कर पाएंगे तो अब हम इसको एक ठाली या प्लेट या किसी भी बरतन में इसको हम निकाल लेंगे तो देखें हम इस बरतन में निकाल लेंगे जो रोटी बेलने वाला है उसी में हम इसको निकालेंगे तो इसमें हम पहले थोड़ा से तेल लगा देंगे तेल ना भी लगाए तो वो सही हो जाएगा लेकिन तेल लगाने से ज्यादा अच्छा रहेगा तो मैंने थोड़ा सा तेल लगा दिया है और अब हम इसी घोल को देखे इतना गाड़ा हो गया है जितना गाड़ा आप कर सके उतना गाड़ा कर लें जिससे की जो है ना सबजी अच्छी बने और खराब ना हो तो इस तरह से हम कर्चुल की सायता से ऐसे फैला देंगे अभी गरा में तो फैल जाएगा अब थुड़ा से हलका सा हाथ लगा कर हम की इस तरह से बराबर कर लेंगे और अब ठंडा भी हो गया है तो इसको हम पनीर की तरह पीस काट लेंगे प्रेंड से इसमें बहुत तेश्टी सब्जी बनती है पनीर से भी ज़्यादा अच्छी सब्जी बनती है तो इसी तरह हम गट्टे की तरह काट लेंगे तो यह देखिए मैंने काट लिया है और एकदम पनीर की तरह टुकड़े कर लिये हैं एकदम शाप्ट हैं मुलायम है यह टाइट नहीं है तो इसकी बहुत सब्जी अच्छी बनेगी तब हम सुरू करते हैं सब्जी को बनाना तो कड़ाई को गैस भी रख दिया है और कड़ाई गरम भी हो गई है और अभी मिस्रियन डालेंगे तेल तो तेल इसमें थोड़ा से ज्यादा पड़ता है क्योंकि बेजन की सब्जी है तो इसमें हम डालेंगे एक इलाइची बड़ी वाली इलाइची और एक टुकड़ा दालचीनी की लकड़ी है तो इसको हम चला देंगे इसके बाद हम डालेंगे एक प्याच की टुकड़े कर लिये हैं साथ आठ कर लिया लेसुन की और दो हरी मिर्च हैं और आधि चम्मत मेति दाना है तो इस सारे चीजों को हम एक साथ ही डाल देंगे आप चाहे तो अलग-अलग डालें, चाहे तो एकी साथ में डाल दें सभी चीज़ें को तो मैं एकी साथ डाल रही हूँ तो इनको मैं पका लूँगी इस तरह से सभी चीज़ें पक गई हैं और इसमें हम थोड़ी सी हिंग डाल देंगे क्योंकि बेशन में हिंग बहुत तेश्टी लगती है हिंग से बहुत सब्जी की खुसबू आती है तो इस तरह से हमें पका लिया है अब इसमें हम डालेंगे दो चमच धनिया पाउडर और चोथियाई चमच हल्दी पाउडर चोथियाई चमच डालेंगे मिर्ची पाउडर और चोथियाई चमच ही डालेंगे गरम मसाला पाउडर तो इस तरह से हम चला देंगे जिससे की मसाले पक जाएं और जिससे की मसाले जले नहीं तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे अब अच्छे से पका लेंगे धीमी आज पर आज को ज़्यादा तेज नहीं करेंगे तो मसाले धीमे धीमे पक जाएंगे तो मसाला देखे यह पक रहा है अब इसमें हम डाल देंगे वही गट्टे बेशन के जो मैंने बनाए थे इस तरह से इतनी टेस्टी सब्गी बनती है कि आप लोग एक बार जरूर बना कर देखें अब इसमें हम पानी डाल देंगे तो पानी अपने टेस्ट के अनुसार हमको पतला रखना है या गाढ़ा वैसे तो यह सब्जी थोड़ी पतली अच्छी लगती है क्योंकि यह चावल के साथ सब्जी बहुत अच्छी लगती है रोटी के साथ भी बहुत अच्छी लगती है तो इसमें हम डालेंगे बार के एक चमच नमक तो नमक अपने साथ के अन्वज़ा डालेंगे एक चमच मैंने नमक डाल दिया है इस तरह से दिखिए कितने अच्छी लग रही है सबजी अब इसको हम धग देंगे सारा कुछ पढ़ गया है इसको हम धक देंगे और पका लेंगे तो आज को हम मेडियम रखेंगे और इसके बार हम धीमा कर देंगे तो यह देखे सब्जी मैंने दो बार देखी थी और सब्जी पक गई है बहुत तेस्टी सब्जी बनती है तो अब हम इसको सर्व करेंगे तो यह देखे बेसन की सब्जी बनकर तयार है पनीर से भी टेस्टी बनती है यह सब्जी तो अगर बेसन की सब्जी इस तरह से बनी हुई है आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें, सेयर करें, कमिन्ट करें और सब्सक्राइब जरूर करें बेल आइकन जरूर दमाएं जिससे आने वाले वीडियो आपको सबसे पहले मिले फिर मिलेंगे अगले नए वीडियो के साथ आपते के लिए, बाइ-बाइ